गुड मॉर्णिंग फ्रेंड आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में तो फ्रेंड आज हम आपको अस्थीन पर बिना किसी कटिंग के बहुत ही प्यारी डियान बनाना बताएंगे तो फ्रेंड वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिप्वेस्ट है कि अगर करना है तो प्लीज चैनल को भूल को शुआरे जरूर करें यहीं डिकी फ्रेंड 2 की करिंग देंगे और यहाँ पर इस्थीन की ने किलेसा आए तिसाल के लेशि ले सकते हैं या को यंप या इस भी डिजाइन के ले ले सकते हैं परेंड से सबसे पहले हमें क्या करना है तो सबसे पहले हम अस्तर जोड लें घी कर दोब दो का और भें Ooh कि आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपली तरीके से हमने अस्तर को जोड़ लिया है और यहां पर यहां पर इसको इस पकार से रखेंगे थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे हम यह देखिए इससे बहुत ही बड़ी अलुक आएगा अस्तिन में तो यह देख सकते हैं इस पकार से शिलाई लगा लेंगे तो यह देखिए फ्रेंट्स यहां पर हमने एक बार लेस लगा लिया है अब हम दूसरी बार लेस लगाएंगे लेकिन दोनों लेसों के बीच में आदे इंच का गेप रखेंगे और लेस लगाने से पहले हम अस्तिन को मोड़ कर इस पकार से बिल्कुल इस सेंटर में निश लगा लिया है और अब हम लेस लगा लेंगे तो यहां पर हमने कटिंग का जो निशान लगाया है वी सेंटर पर वहीं तक शिलाई लगानी है और यहां पर लिया है हमने 4.5 एंच का लेस लेस का टुकड़ा और उसको इस पकार से लेस के नीचे दबा करके यह देखिए इस पकार से दबाना है और यहां पर इस पकार से सेफ आ जाएगा यह आप चाहें तो बड़ा भी ले सकते हैं जैसा आपको पसंद हो और उस पर इस पकार से शिलाई लगा देंगे और इस पर हम बाद में शिलाई लगाएंगे पहले हम यहां तक शिलाई लगा देते हैं यह द तो यह देखी फ्रेंड्स से यहां पर हमने शिलाई लगा लिए और आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी डिजाइन लग रही है यह देखिए तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से हम दूसरी अस्तीन पर भी शिलाई लगाकर लेस लगा लेते हैं प्रेंड्स से यह देखिए यह देखिए यह देखिए प्रेंड्स इस आप देखिए झाल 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 तो देखा फ्रेंट्स आपने कितनी सुंदर दीजाइन है और कितने इजी तरीके से हमने इसको कुछ ही मिन्टों में बना कर तैयार भी कर लिया है तो फ्रेंट्स अगर आपको यह पसंदा तो प्लीज एक बार ट्राय करके जरूर देखें तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई